तो अब हम आए हैं इंडिया के टॉप मोस्ट हंटेट फेसेज में से एक सैनिवार वाड़ा और यहां हमारे साथ हुआ कुछ ऐसा तो अभी हम जा रहे हैं पूने घूमने तो चलिए चलते हैं लेट्स को तो अभी हम आए हैं चटुल स्टिंगी मंदिर तो वहां है मंदिर और अभी हम आधी सीधियां चड़ चुके हैं तो यहां हमें अपने सूज उटारने हैं और बाकी बची हुई सीधियां चड़नी है तो गाइस अभी जस्ट हम मंदिर से बहां निकर कर अपने कार में बैठे और यहां से अमिट्सा की कार जा रही है और अब हम जंगली महराज मंदिर आए हैं मंदिरों में कैमरे अलाउद नहीं होने की वज़े से हमाँ वीडियो नहीं बनाए तो अब हम आ चुके हैं सनिवार वाड़ा में जो है इंडिया के टॉप मोस्ट हंटेड पेसेज में से एक और यहां हमारे साथ हुआ कुछ ऐसा कि मैं गिर्टे गिर्टे बची ओनो देखा अपने लापरवाई का नतीजा है और यहां उपर से व्यूप काफी सुन्दर दिख रहा है और आज भीर भी कम है तो नेक्स्ट हम आ गए है डगडू सेट मंदिर और यहां आज बहुत कम भीर है तो हमें 10 से 15 मिनत में ही दर्शन हो गए और यहां फोन एलाउड नहीं था तो हमें बहार से ही वीडियो बना लिए ताकि आप लोग भी दर्शन कर सके तो अब हम आई है इस कौन टेमपर जो काफी ही सुन्दर है और वहां है हमारी क्रिश्कन भगवान तो हम सेकेंड टाइम्स कौन टेमपर आई है इससे पहले हम देहली में गए थे और अब पूने में आई है दोनों ही बहुत सुन्दर है और काफी सांट भी है हम यहां आए चार पच्चिस में और खुलने का टाइम चार तीस था तो हम वहीं बैठे कुछ देर फिर इड्वार खुले फिर पल्टे हटे और हम देखेंगे और अब हम यहां थोड़ा मंदिर घूम रहे हैं बहुती संदर मंदिर है और यहां हमें एक छोटा सा मिनी तिरुपती मंदिर दिखा जो बहुती संदर लग रहा है और अब हम जा रहे हैं तरसन करने के लिए अब हम गौमा तजी से आसे बाद लिए तो अब हमें लग गई है थोड़ी भूख तो हम जा रहे हैं किसी रेस्टरेंट में खाने के लिए तो अब हम आ गए है स्वामी नारायन मंदिर जोकी है पहारों के किनारे और यह बहुत ही सुंदर है तो गाइस हम यहां से निकल नहीं वाले थे बट बारिस सुरू हो गई है तो अब हम बारिस के रुकने का वेट कर रहे है तो अब हम आ गए है मंदिर के बहार और अब हम जा रहे हैं यहां का डैम देखने के लिए और हमें मिल गए थी काफी ट्रैफिक तो डैम पहुचते ही रात हो गए तो हम फोटोज और वीडियो नहीं लिए और अब हम जा रहे हैं घर वीडियो अच्छी लगी होटो लाइक करे कॉमेंट करे सब्सक्राइब करे और हमारे नेक्स्ट वीडियो का वेट करे बाई बाई करे बाई